Hello friends, welcome to my channel Dream Cake Bakery. तो मैं आज आपको chocolate cake बता रही हूँ। तो देखिए कैसे बनाया मैंने, उसके लिए मैंने 310 ग्राम प्रीमिक्स लिया था और ये ट्रोपोलाइट के डाबर का है। इसे हम अच्छे से स्लीव कर लेंगे, सीव कर लेंगे क्योंकि छानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें छोटे छोटे कई बार कंकर निकलते हैं और छानने से क्या होता है, जब आप इसको अच्छे से बीट करते हैं तो आपके लम्स भी नहीं पड़ते हैं और बहुत अच्छा फ्लफी टेक्सचर आता है। तो अगर हमने इसे छान लिया है, वन के जी केक के लिए 300 ग्राम प्रीमिक्स या 310 ग्राम से कुछ नहीं होगा तो 310 हम ले सकते हैं, क्योंकि ऊपर की जो लेयर निकल जाती है थोड़ी सी, तो इससे हमारा वेट भी कम नहीं होता है केक का। तो ये देखिए, इसके लिए मैंने 100 ml वाटर ले लिया है और उसे मैं अच्छे से बीट कर लूँगी। और देखिए फ्रेंड्स, आपको ओवर मिक्सिंग नहीं करना है, मिक्स करना है बट ओवर मिक्सिंग नहीं करना है। और बलून विस्कर से ही मैं हमेशा इसलिए करती हूँ क्योंकि इससे लम्स भी नहीं होते और बहुत जल्दी अच्छे से मिक्स हो जाता है। ये मैंने chocolate essence डाल दिया थोड़ा सा और चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए, है ना। तो chocolate essence डाल दिया है मैंने, इसमें twenty fifty M L oil use किया है। अगर आप चाहें तो थोड़ा कम भी ले सकते हैं, ये एक परफेक्ट रेशियो है, कम ज़्यादा कम थोड़ा सा आप कर सकते हैं, ज़्यादा ना करें बस। और ये देखिए हमारी रिबन कंसिस्टेंसी हो गई है एकदम। और ये सेवन के इंच का मैंने tin लिया है। ये देखिए मेरा बेटा जो है हमेशा गाड़ी ही चलाता रहता है, केक बने या कुछ भी। तो <laughs> ये देखिए हमने एट इंच का tin लिया है। ये वन के जी केक के लिए मैं इसको अच्छे से उसमें फिल कर दिया और मैं टैप कर लूँगी और इसे बेक कर लिया था मैंने वन एट्टी डिग्री पर। तो देखिए फ्रेंड, आफ्टर baking ये ऐसा हो गया। मैंने इसे ओवरनाइट फ्रिज में रखा था। ये जो मैं अपने birthday series के सेकंड केक है, ये मैंने तीनों एक साथ बेक किए थे क्योंकि मेरा पास सिक्सटी लीटर का मॉर्फी रिचर्ड का ओवन है जिसमें एक साथ तीन केक मैं बेक कर लेती हूँ। तो ये मैंने एक साथ किए थे। और ये देखिए मैं इसकी पतली सी जो ऊपर की दिख रही है ना फ्रेंड, इसे निकाल ही दीजिए, ये खाने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। और ये देखिए थोड़ी सी ऑयलिंग वाली, और ये क्यों आ जाती है, जैसे हमें थोड़ी जल्दी हो रही है, केक एकदम ही ठंडा नहीं हुआ है, ठंडा हुआ रूम टेम्परेचर का पर बिल्कुल ठंडा नहीं हुआ, और हमने इसे एयर टाइट करके फ्रिज में रख दिया, तो उसकी जो स्टीम होती है उससे ही ये लेयर बन जाती है। वही चीज़ अगर आप इसको कपड़ा ढक कर रखेंगे ना तो बिल्कुल ये लेयर नहीं बनेगी। अब आप सोच रहे होंगे जब आपको पता है तो आपने ये क्यों नहीं किया, क्योंकि बहुत रात हो गई थी, मुझे केक जल्दी से फ्रिज में रख के सोना था, इसलिए मैंने एयर टाइट करके और सो गई, जिससे सुबह मैंने देखा कि ये थोड़ी सी उसकी ऑयलिंग वाली लेयर आ गई थी। बट उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप उससे बिल्कुल रिमूव कर सकते हैं हल्का सा। और ये देखिए साइड से कट लगाते हुए आप नाइफ़ को बीच में लेकर जाओ, एकदम बराबर लेयर कट होती है। ये देखिए फिर आपको किसी भी थ्रेड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए साइड से पहले आप बराबर से कट लगाएंगे और फिर धीरे धीरे नाइफ़ को आप बीच में ऐसे लेकर जाएंगे।
ये देखिए, ये बराबर हो गया है और फ्रेंड्स थ्रेड हो या नाइफ़, हर चीज़ में प्रैक्टिस लगती ही है। तो ये चीज़ प्रैक्टिस से आती है। पहले मेरी भी एकदम नहीं हो पाती थी कई बार, पर कोई नहीं धीरे धीरे प्रैक्टिस से ये चीज़ आने लगती है। तो आप ऐसा ना सोचें कि एक ही बार में बराबर लेयर कट क्यों नहीं हुई। तो प्रैक्टिस से ही आएगी, चाहे आप थ्रेड से करें या फिर नाइफ़ से। और ये देखिए, मैंने अच्छे से इसे शुगर सिरप से सोक कर लिया है। आप चाहें तो नॉर्मल वाटर से भी सोक कर सकते हैं, बट मैंने थोड़ा सा शुगर सिरप से सोक किया है क्योंकि चॉकलेट थोड़ा डार्क होता है इसलिए। और ये देखिए, मैंने इससे पहले एक truffle की रेसिपी डाली थी फ्रेंड, जो मैंने whipped cream से बनाया था। तो ये वही वाला truffle है जो मैं यूज़ कर रही हूँ आज। और सच मानिए, फ्लेवर में कोई कमी नहीं है, टेस्ट में कोई कमी नहीं है, एज it is test आने वाला है। तो ये whipped cream से बनाया था मैंने, वो वाला truffle है। अगर अभी तक इसकी रेसिपी आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। और ये देखिए, स्टिफ पीक वाली बिल्कुल whipped cream है। और ये मैंने कैसे बनाई है इसका वीडियो एक है मेरे चैनल पे, पर मैं एक और डिटेल में बनाने वाली हूँ, मेरे कुछ फ्रेंड्स का रिक्वेस्ट है तो मैं एक और वीडियो इस पर बनाने वाली हूँ जो एकदम डिटेल में बनाऊँगी मैं। तो आप ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए। और ये देखिए, इसे हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे बीच में ले जाके। फिर हम साइड से देखिए, पहले हम साइड से करें, क्योंकि कभी भी अगर आप साइड से कर लेंगे तो आपको एक पता चल जाएगा कि आपने कितना क्रीम लगाया है। और अगर आपको इससे नहीं जमता है तो आप पाइपिंग बैग भी ले सकते हैं। और अगर आपको फ्रेंड्स video पसंद आ रही है तो इसे लाइक करिए, शेयर कर लीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। और ये देखिए, ये हमने एक truffle डाल दिया है, वन टेबल स्पून या टू टेबल स्पून आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और ये मैंने अच्छे से उसको स्प्रेड किया, चोको चिप्स डाला है। अगर आप चोको चिप्स पसंद करते हैं तो डालें, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह आप कोई और फ्लेवर भी यूज़ कर सकते हैं चोको चिप्स की जगह। और जो मैंने टॉप लेयर थी उसे मैंने उल्टा करके रखा है, इससे हाइट अच्छी होती है। मैं हमेशा अपने वीडियो में ये चीज़ बताती हूँ कि उसको उल्टा करके रखें, उससे हाइट बहुत अच्छी जाती है। और साइड से उसे पहले कवर कर लें, फिर सोक करें, नहीं तो आपका केक बैठ जाएगा बीच में से। इसलिए आप क्या करें, पहले साइड से कवर करें और फिर ऊपर से उसको सोक करके फिर क्रीम लगाएँ। जैसे ये देखिए, ये मैंने कर लिया है। और फ्रेंड्स, मैं क्रम कोट कभी भी बहुत अच्छे से करिए। अगर आपकी लेयर बराबर जमेगी तो जब आप कटिंग करेंगे तो आपकी जो केक की कटिंग है ना, जो कट पीस निकलेगा वो इतना अच्छा निकलेगा, बराबर लेयर दिखेगी। इसलिए इसको अच्छे से आप लेयरिंग करें इसकी, बहुत अच्छा दिखता है फिर कटने के बाद। ये देखिए, ये हमने लग, रख दी अपनी टॉप लेयर, जो सॉरी मिडिल वाली लेयर रख दी मैंने, और इसे मैं बिल्कुल कम क्रीम के साथ इसे क्रम कोट करूँगी। इस पर बहुत ज़्यादा क्रीम मत लगाइए फ्रेंड्स, क्योंकि जब हम फाइनल कोटिंग करते हैं फिर ऊपर की लेयर बहुत मोटी हो जाती है, जो बिल्कुल भी खाने में अच्छी नहीं लगती है। क्योंकि अभी हमारे ऊपर भी डिज़ाइन होना है, तो इसलिए क्रम कोट के लिए बहुत कम क्रीम का ही आप यूज़ करें।
ये देख सकते हैं। और इसको उठाने में मुझे भी थोड़ी दिक्कत हुई है तो इसलिए कभी भी घबराएँ नहीं, शिफ्ट करने में प्रॉब्लम हो रही है, जैसे ये वन के जी का है तो आप क्या करें, डायरेक्ट ही बोर्ड पर काम करें। पर मैंने सोचा नहीं, मैं आज शिफ्ट करूँगी और आपको दिखाऊँगी। तो ये देखिए शिफ्ट हो जाता है। आप चाहें तो दो नाइफ़ का यूज़ कर लीजिए, पैलेट नाइफ़ का, बट मैंने एक से ही किया है क्योंकि मेरी काफ़ी प्रैक्टिस हो चुकी है इसलिए। लेकिन अगर आपकी नहीं हुई है तो आप डायरेक्ट ही बोर्ड पर काम कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए, ये मैंने अच्छे से शिफ्ट किया और मैंने पिछले वीडियो में भी बताया है कि अपना जो ये फिंगर है फर्स्ट वाली, उसको आप प्रेस करके पैलेट नाइफ से निकालेंगे, आपका केक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये मैंने देखिए इसमें ग्रीन कलर, हाँ ये मुझसे एक गलती हो गई थी जो मैं बता रही हूँ फ्रेंड। मैंने पहले ग्रीन कलर की क्रीम बना ली, ये देखिए, फिर बाद में ध्यान आया अरे नहीं, मुझे इसमें ग्रीन कलर नहीं, मुझे तो इसमें पिंक कलर चाहिए था। एक्चुअली ये बेटे का केक था जिसके लिए मैंने क्रीम बना ली। फिर अच्छा हुआ लगाने से पहले ही मुझे याद आ गया और फिर मैंने दूसरी क्रीम बनाई फिर से जो मुझे पिंक कलर की चाहिए थी। तो ये देखिए, फिर मैंने वापस से अपना pink colour, pink gel colour डाला है और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और अगर आपकी भी whipped cream मेल्ट होती है फ्रेंड्स तो आप जेल कलर का ही यूज़ करें, लिक्विड कलर का यूज़ ना करें। अगर लिक्विड कलर भी करते हैं तो आप अच्छे ब्रांड का बेकर्स विले का यूज़ करें तो वो काफ़ी थिक आते हैं। और ये देखिए, मैंने पिंक कलर से इसे पूरा कवर कर लिया है और साइड से पहले कवर करेंगे हम। अगर हम साइड से पहले कवर करते हैं तो ऊपर क्रीम हमारी कम लगती है, इसलिए मैं हमेशा अपने केक में साइड से कवर करती हूँ ताकि टॉप लेयर पे कम ही क्रीम लगे, क्योंकि आजकल किसी को भी बहुत ज़्यादा क्रीम खाना पसंद नहीं होता है, इसलिए मैं कम ही क्रीम लगाने का सोचती हूँ। और ये देखिए, मैं कोम से एक अलग डिज़ाइन बना रही हूँ। और ये देखिए, हम इसको ऐसे शेक करते हुए ऐसे बनाएंगे और इससे देखिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनने वाला है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इसे एक बार। मैं भी इसे पास से दिखाऊंगी आपको कि देखिए कितना अच्छा आया है। हमेशा कोम से मैं जो है हमेशा कॉर्नर से सेंटर में ले जाते हुए दिखाती हूँ, बट इस बार मैंने इस टाइप का ट्राई किया, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही प्यारा दिख रहा था। फिर मैंने साइड से भी कर रही थी, फिर मैंने सोचा नहीं साइड से नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे आपको इसमें स्पून से एक डिज़ाइन बनाना बताना है, इसलिए। और ये देखिए, मैं हमेशा बताती हूँ कि इसको कैसे क्लीन किया जाए। अगर आपने मेरे पिछले वीडियो देखे हैं उसमें मैंने बताया है कि किसी भी एक साफ़ कपड़े में आप अपने स्क्रैपर की कॉर्नर नोक को लगाइए और उसे क्लीन कर लीजिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने थोड़ी सी whipped cream ली है जिसमें मैं पर्पल कलर ऐड करूँगी। ये मैंने पर्पल लिक्विड कलर ही यूज़ किया था। तो देखिए इससे ये शेड आया। फिर मैंने वापस से इसमें एक और लैवेंडर पर्पल कलर जो होता है वो मिलाया था, क्योंकि इसको मैंने मिलाया, ये देखिए मैं मिला रही हूँ, थोड़ा सा लाइट ग्रीन आया था।
पता नहीं बीच बीच में शायद से कैमरे से दूर हो जाते हैं, वो सरक जाता है। तो आप बताइए फ्रेंड्स, आपको अच्छे से दिख रहा है ना? क्योंकि अभी इतना आइडिया नहीं है, केक बनते बनते आगे निकल जाता है। और ये देखिए, फिर मैंने इसमें लेवेंडर कलर मिला के ये वाला पर्पल कलर बनाया था। और ये देखिए, इसका फिर मैं ऐसे पूरे में डॉट डॉट बना रही हूँ। इसके लिए मैंने कोई भी नोज़ल यूज़ नहीं किया है। और ये देखिए, ये स्पून लिया हमने एक, जो छोटे बच्चों का होता है, ऐसा प्लास्टिक वाला लीजिएगा, स्टील वाले में नहीं तो प्रेशर ज़्यादा लग जाएगा, इसलिए प्लास्टिक वाला स्पून लिया मैंने। और फिर मैं इसको स्ट्रोक देते हुए ऊपर की तरफ ऐसे खींच रही हूँ, ये देखिए। और इससे इतना प्यारा design बनेगा, जो आजकल trending design है फ्रेंड्स, ये काफ़ी आपको केक पर मिल जाएगा आजकल, तो ये काफ़ी ट्रेंड में है। तो इसे कैसे आसानी से बना सकते हैं बिना किसी टूल के। इसका टूल भी है मेरे पास, बट मैंने सोचा स्पून से ट्राई करती हूँ, क्योंकि सभी के पास टूल्स अवेलेबल नहीं होते हैं। तो आप भी स्पून से इसे बना सकते हैं और इतना प्यारा design लग रहा था, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। और फिर ये मैंने पर्ल वाला बॉर्डर बनाया। इसके लिए मैंने जो डॉट वाला होता है जिससे हम नाम लिखते हैं, उससे बड़ा एक नोज़ल होता है, वो वाला यूज़ किया था। और ये देखिए हमारा क्राउन केक तैयार हो गया है। इस पर मैंने क्राउन, ये मैंने बहुत पहले लाई थी, जिसका आज यूज़ हो पाया है। और उस क्राउन के ही अकॉर्डिंग मैंने केक का कलर रखा था, पर्पल और पिंक। और ये मैंने whipped cream से ही अपनी बेटी का नाम लिख दिया, अन्वेषा। आप चाहें तो चॉकलेट से भी लिख सकते हैं। और फिर जब दो, जो दोनों क्रीम बची, उसी को पाइपिंग बैग में भर के आप कोई भी नोज़ल यूज़ कर सकते हैं और उससे हम ऐसा बॉर्डर बना देंगे ऊपर, तो ये थोड़ा और अच्छा दिखेगा। मैं सोच रही हूँ इधर से बनाऊँ या इधर से बनाऊँ, इसलिए ये देखिए। फिर मैंने सोचा नहीं, ऐसा हाथ मेरा नहीं होगा, तो मैंने ऐसे ही करके फिर पूरा बॉर्डर कंप्लीट कर लिया, तो जिससे हमारी जो क्रीम बची थी वो भी वेस्ट नहीं जाएगी और केक भी सुंदर लगेगा। और उतनी ही क्रीम से मेरा बन गया बॉर्डर। और थोड़ा आगे कर करके कर करके वो बॉर्डर कंप्लीट हो ही गया उतनी क्रीम में। ये देखिए पूरा बॉर्डर कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लग रहा है फ्रेंड्स, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप भी ये design ट्राई करना चाहते हैं तो विदाउट किसी टूल के, क्योंकि इनके टूल काफ़ी महंगे आते हैं, तो हम इसे स्पून से भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आप डेली नहीं केक बनाते हैं तो ये चीज़ें आप भी ट्राई कर सकते हैं स्पून से। और प्लास्टिक का स्पून लीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छा स्ट्रोक जाएगा और आपका design भी बहुत सुंदर लगेगा। और ये थोड़ा सा मैं गोल्डन स्प्रे कर रही हूँ। और स्प्रे हमेशा थोड़ा सा शेक करिए फिर करिए, क्योंकि एक साथ वो बहुत सारा गिर जाता है कई बार, फिर वो एक ही जगह पूरा गोल्डन हो जाता है, तो वो भी अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं बता रही हूँ कि आप हल्का हल्का शेक करके बहुत दूर से थोड़ा थोड़ा करिए। और ये मैं जो कर रही हूँ या मैं पास से दिखाऊंगी, ये मैं अन्वेषा को थोड़ा सा गोल्डन कर रही हूँ, इसलिए मैं थोड़ा उस पर ज़्यादा ऐसा कर रही हूँ स्प्रे।
तो वो पूरा गोल्डन दिखेगा। बाकी मैं स्प्रे यूज़ करती हूँ लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में, नहीं तो केक का कलर ही चेंज हो जाता है, वो पूरा गोल्डन गोल्डन हो जाता है। तो ये मैंने थोड़े पर्ल यूज़ किए थे, वाइट कलर के पर्ल हैं ये, तो ये हमने ऐसे पर्ल यूज़ किए थे। और बारीक वाले भी हैं मेरे पास, ज़ीरो साइज़ जिन्हें कहते हैं, वो भी मैंने थोड़े से डाले। तो बताइए फ्रेंड्स कैसा लग रहा है? अगर आपको वीडियो पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और जो मेरे चैनल पर नए हैं उन्हें प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को। अभी और वीडियोज़ आने वाले हैं। और ये देखिए हमारा crown cake, designer cake, spoon से बनाया हुआ केक, जो भी आप कह सकते हैं, तैयार है। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। ये क्राउन आप अगर कोई दूसरे कलर का ले, ले रहे हैं तो आप उस कलर का ही क्रीम से केक डेकोरेट करें तो काफ़ी अच्छा लगेगा, क्योंकि नहीं तो वो बहुत ज़्यादा कंट्रास्ट में पहुंच जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ये देखिए जो हमने गोल्डन किया था वो ऐसा दिख रहा है। Thanks for watching.